Hello everyone, मैं हूं मरत अश्कीर हो, आप देख रहे हैं WSQ Tech QTX दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Keyword Match Types के बारे में Google Ads में Keyword Match Types क्या होते हैं और हम उनको किस तरीके से यूज करते हैं और क्यों यूज करते हैं जो Digital Marketing Course है, और आप चाहते हैं आपने उसके अंदर जो Keyword रखा है आप चाहते हैं कि वो जो हमारा Add है वो Trigger करना चाहिए, बिसिकली एक Keyword पर जो है हमारा Digital Marketing Course फाइन, ये एक Keyword है इसके उपर आपने Digital Marketing Course से रिलेटेड एक Add बनाया है वो Add आपका इस Keyword के उपर Trigger होना चाहिए, सर्च में Show होना चाहिए लेकिन क्या वो Add इस दूसरे Keyword पर भी Show हो सकता है Online Marketing Course या आप चाहते हैं कि दूसरे Keyword पर भी सर्च हो जाए, सपोज आप कोई Digital Marketing Course देते हैं या मैं कहूं कि आप कोई Institute हैं जो Digital Marketing Course प्रोवाइड करते हैं और आप चाहते हैं कि कोई अगर जो User है वो सर्च करे Digital Marketing Course तो आपका जो Add है वो वहाँ पर Show हो बट अगर कोई User Online Marketing Course सर्च कर रहा है तो आप चाहते हैं कि आपका Add Show हो या ना हो है तो लगभग लगभग अगर इस Word को देखा जाए तो दोनों Synonyms तो आप क्यों नहीं चाहेंगे कि आपका Add इसके उपर भी Show हो बट कई बार कुछ ऐसी Conditions होती है कि आप नहीं चाहते हैं कि यहाँ पर Add Show ये तो एक ऐसा Example इसमें आप देख रहे हैं कि एक Keyword से Related दूसरा Keyword है आप चाहेंगे कि दोनों के उपर हमारा Add Show हो बट कई बार ऐसा होता है कि इस Case का बिलकुल Opposite हो जाता है और आप चाहते हैं कि वहाँ पर आपका Add ना Show हो तो ये जो आप देख रहे हैं कि Keywords के उपर Control आपको चाहिए ठीक है ये आप खुद से Manage कर सकते हैं थ्रू Google Ads Platform और ये चीज़े यही चीज़े हैं हमारी Keyword Match Types तो कितने तरीके की Keyword Match Types होते हैं अगर हम देखें यहाँ पर आपको चार तरीके के Keyword Match Types दिखते हैं और इनका Scope देखते हैं मतलब कि अगर हम इस टाइप से Keyword को SET करेंगे तो किस तरीके से हमारा Add Trigger हो सकता है थीक है तो यहाँ पर सबसे पहले आपको Match Type दिख रहा है यानि Match Type का नाम दिख रहा है पहले वाले कॉलम में Second वाले कॉलम में हमें यह दिख रहा है कि किस तरीके से हम अपने Keyword को define करेंगे, मतलब किस तरीके से हम अपने keyword को symbol देंगे कि वो broad match modifier है या phrase modifier है, या exact match modifier है, उसके बाद example keyword हम लोगों नहीं कि यहाँ पर रख रखा है ठीक है, और ये keyword क्या कर सकता है, मतलब किस तरीके की searches intent कर सकता है और उसके बाद किस तरीके की searches पे, इस keyword का add trigger हो जाएगा, यह पूरा यहाँ पर एक chart बना हूँ, इसको एक एक करके मैं explain कर दे रहा हूँ आपको, so broad match type जो होता है, अगर आपका keyword broad match type है, तो आपको कोई special symbol नहीं देना है, जैसे आपने अपना keyword रखा हुआ है, digital marketing course तो केवल digital marketing course ही आपको अपना keyword रखना है, कुछ उसके आगे पीछे कुछ भी add नहीं करना है तो अगर इसको यह माने तो default जो हमारा keyword होता है, वो broad match type ही keyword होता है, क्यों हम उसमें कुछ add नहीं करते हैं अब broad match keyword, अगर आपने select करका इस type का, तो उसमें क्या होगा it can include miss spellings, synonyms, related searches and other relevant variations, मतलब यहाँ पर scope बहुत जादा है, broad match में बहुत जादा scope है, अगर आपने broad match का keyword select करका, तो chances है कि उसके synonyms, miss spellings और यह सब कोई चीज़े अगर user type करता है उस case में भी आपका add trigger हो जाए यानि आपका add search engine में show हो जाए तो यहाँ पर keyword का example लिया women's hat, यह keyword हमने select किया है women's hat, ठीक है और यह किस mode में selected है यह किस type में selected है broad match में selected है तो अगर कोई by ladies hats भी type करता है तब भी हमारा add जो है वो show हो जाएगा क्यों, women's hat का synonym एक तरीके से ladies hat हो गया और by भी अगर कोई type करता है तब भी हमारा add यहाँ पर trigger हो जाएगा शो हो जाएगा तो इससे क्या समझ में आए कि broad match का जो scope है वो बहुत जादा है broad match का scope बहुत high है ठीक है, तो यहाँ पर आपको clicks बहुत मिल सकते है कि आपके ads के impression जादा होगे तो आपके clicks मिलने के chances भी बहुत जादा होते है second पे आ जाते है broad match modifier broad match modifier match type क्या करता है जो आपका जो भी keyword होगा उसके आगे आपको छोटा सा plus symbol लगाना पड़ेगा तो यह define करता है कि यह एक particular keyword जो है वो broad match की category में आगे है जैसे यहाँ पर दो words से मिलके keyword बना हुआ था यह वाला example है यह women's hats तो आप देख रहे है plus कर दिया women's के आगे और hats के आगे भी plus लगा दिया तो अब यह किस तरीके का scope generate करता है contains the modified terms or closure variations but not synonyms in any order मतलब अगर आपने अपना keyword broad match modifier define किया है तो अगर कोई user आता है और उसके query में यह words है जैसे women's तो women और hats तो hats अगर यह words है तो आपका add trigger हो जाएगा यह depend नहीं करता कि इनका order क्या है इनका order आगे पीछे भी हो सकता है जैसे यहाँ पर है women पीछे चला गया hats आ गया गया फिर भी आपका add जो है वो trigger हो जाएगा और क्या case है दूसरा case यह है कि इसका जो बहुत close variations होंगे synonyms नहीं synonyms नहीं होना है यानि कि women's का अगर यहाँ पर ladies type होता ladies hat for ladies तो आपका add trigger नहीं करता क्योंकि women's का synonyms हो गया ladies लेकिन हम synonyms नहीं लेंगे हम क्या लेंगे women's के closure variation जैसे women तो women और women अगर keyword यहाँ पर आएगा तो आपका add trigger हो जाएगा broad match modifier का मतलब यह हुआ कि जिन भी keywords के आगे आपने plus sign लगाया है वो keywords अगर user के search query में present है किसी भी order में वो keywords या उनके close variations तो आपका add trigger हो जाएगा तो यह दूसरे type का keyword match type हुआ तीसरे का हुआ phrase match phrase match क्या बताता है इसको पहली बात तो हमें represent कैसे करना है जो आपका keyword है उसको आपको quotes में लिख देना है double quotes में जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है woman hats are a phrase and close variations of that phrase यानि exactly यही चीज होनी चाहिए ठीक है इसके आगे पीछे कुछ हो सकता है कोई problem नहीं है but exactly यही चीज होनी चाहिए या इसके closer variations होने चाहिए तो जैसे और जो हम लोगों ने यहाँ पर phrase match define किया था वो पूरा का पूरा keyword है यहाँ पर तो आपका add trigger हो जाएगा अगर यहाँ पर by woman hat होता hats होता तब भी आपका जो add है वो trigger हो जाता है क्योंकि यहाँ पर क्या है close variation of that phrase यह भी trigger कर देता है तो आप समझ रहे होंगे अब इतने तीन हम लोगों ने keywords जो discuss किये हैं यहाँ पर keywords match type इससे आपको यह बात समझ में आ गया होगा कि आपको आप जो keywords define करते हैं जो आप add group के अंदर keywords को define करेंगे इसलिए मैं यह आपके जो basic concept ने मैं पहले clear कर देना चाह रहा हूँ ताकि जब हम लोग campaigning start करेंगे campus बनाना सीखेंगे उस वक्त आपको कोई problem ना है आपको यह सारे terms already clear हो तो चलिए चौथा type देखते हैं हम लोग match type जो है हमारा exact match type हम सही बहुत कुछ clear हो जाता है इसको किस तरीके से denote करेंगे आपको अपने keyword को in brackets के बीच में रखना है यहाँ पर woman's hat हो गया यह keyword हमारा brackets के बीच में आ गया are an exact term and close variations of that exact term अब यहाँ पर आगे पीछे कुछ add करने का कोई scope नहीं है सीधे सीधे यही exact यही चीज़ होनी चाहिए या इसका close variation हो सकता है बस आगे पीछे कुछ नहीं होना चीज़ है same order में होना चीज़ है तो यह हमारा हो गया exact match तो यह चार तरीके के keyword match types होते हैं जिनको आप Google Ads में use कर सकते हैं और इनको use करके आप अपने ad की triggering पे बहुत अच्छा control कर सकते हैं जनरली लोग इन सीचों को miss कर जाते हैं मैंने देखा है बहुत से लोग campaigns जब बनते हैं ये जितनी भी important चीज़ है इन सीचों miss कर जाते हैं इसको explore ही नहीं करते हैं इनको use ही नहीं करते हैं तो अपने को सीखते वक्त भी ये गलती नहीं करनी है और जब implementation platform पर आना है तब भी ये गलती नहीं करनी है तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये basic concept समझ में आ गए होंगे ये keyword match types क्या होते हैं, किस तरीके से काम करते हैं, किस तरीके से हम उनको denote करते हैं और किस तरीके से वो हमारे ads को trigger करते हैं दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, तो बाकी वीडियो की तरह इस वीडियो को भी support करें, इस वीडियो को भी like करें, share कर दें ताकि ये वीडियो और हमारे courses दूसे लोगों तक भी पहुंसते रहें और हमारे channel को subscribe करना न भूले, bell icon को press करना न भूले, ताकि जितने भी वीडियो हम upload करते रहते हैं, उन सभी के notifications time to time आपको मिलते रहें तो thank you guys once again for providing us love and support and watching this video